आज जम्मू कस्मीर के लिए ये अत्यंत सौभाग्य की बात है कि वर्ल्ड मिल्क डे मनाने के लिए देश के कोने कोने से आये गड़माने अतितियों को देखने का उनके स्वागत करने का हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ मैं इस वर्स के वर्ल्ड मिल्क डे उत्सोग के आयुजन के लिए जम्मू कस्मीर संग अरज चेत्र का चेन करने के लिए भारत के सम्माननी प्रधान मंतरी आदर्णी स्री नरेंद्र मोदी जी और भारत सरकार के आदर्णी मंतरी स्री रूपाला जी के परती हर्दे से कृतक ग्यापित करता हूँ अभी वाले अंजी ने बताया मैं माफी चाहता हूँ अगर किसी बाहर आए बाहर से अतिति को को यह सुविदा हुई है मैं एगर कल्चर रेलाइड डिपार्टमेंट के सबी अपसरों को यह उनसे पेक्षा है मेरी कि जो भी बाहर से अतिति आये कारकम के समापन के बाद भोजना उकास के प्रश्याद कि आपकी जिम्मेदारी होगी कि आप यह सुनिशीत करें कि किसी को कोई प्रकार किसी प्रकार की असुविदा नहीं हो जब हमारे मुक्ष सची बोल लए थी तो नहीं ने थोड़ा जिक्र किया मित्रों पच्छिस मई को टूरिजम वर्किंग ग्रॉप की मीटिंग जी ट्वेंटी देशों की खत्म होई जमू कस्मीर में जी ट्वेंटी की बैठक का सफलता प्रुवकायोजन होना ये देश के लिए तो परसनता की बात ही है मुझे लगता है कि उन लोगों के लिए जो लगातार ये कोसिस करते रहे हैं कि जमू कस्मीर में कैसे परिसानी पैदा की जाए उनको एक बड़ा सबख मिला है और मैं ये बात कह सकता हूं कि ये सच है कि जमू कस्मीर की आवाम ने इसमें बढ़ चरकर के हिस्से दारी जी भाई और इसके पीछे जो मुख्य कारण है 2019 के बाद आजरणी प्रधानमंत्री जी के नेतर तुमें जिस तरह से जमू कस्मीर में एक बदल प्रारण हुई उसके विस्तार में मैं नहीं जाना चाहता हूं विबिन ने छेत्रों में जो उपलब्धियां हासिल की हैं जमू कस्मीर ने उसके कारण आवाम का विस्वास प्रसासन में और भारत के सम्मानी प्रधानमंत्री जी में बढ़ा मुझे याद है 2001 में युनाइटे नेसंस ने वर्ल्ल मिल्क डेव बनाने की परंपरा सुरू की था उस समय में देश की संसद में था और भारत के पूरु पुर्धानमंत्री सरदेटल विहरी वाज़ी पे जी ने सभी डेरी फार्मर्स, सरमिक बंदूओं, डेरी मैनेजर्स और वज्यानिकों से अपील करते हुए एकता की भावना से ग्लोबल कम्टिशन में हिंदुस्तान को नई उचाई पर ले जाने कावान किया था नो सिर्फ फूड के महत्व पूर्ण एलिमेंट के रूप में या नट्रिसन के रूप में बलकि दुनिया भर में एक बिलियन से जादा लोगों की आजीविका के रूप में भी डेरी सेक्टर ने अपनी महत्ता स्थाफित की है जब मैं दोहजार एक से पिछले बाईस सालों की डेरी सेक्टर की यात्रा को देखता हूँ तो एक बड़ा परिवर्तन असपस चूप से नदर आता है आज भारत वर्ष में डेरी सेक्टर नक्योवल गरामी नर्थ व्यवस्था को नई गती देने में बलकि देश भरके लाखों लोगों के लिए करोडों लोगों के लिए आजीविका का एक महत्तवपूर्ण स्रोथ बन गया है ऐसे नेक किसान भाई हैं जिनके जीवन में डेरी ने सिर्फ अतरिक्त आएदिसनल इंकम की व्यवस्था नहीं की बलकि पूरे परिवार को भी रोजगार से जोड़ने में मदद की है मुझे विश्वास है कि यह दो दिवसी सेमिनार डेरी सेक्टर से संबन दित हमारी नॉलेज को सम्रद करके कोलिबरेशन के माध्यम से बेस्ट प्रेक्सिस तथा प्रद्योगी की किया आदान प्रदान के लिए एक महत्तवपूर्ण मंच के रूप में काम करेगा साच्यों मैदानी इलाके में कहवत बड़ी प्रसिद्ध है देश के विविन हिस्सों से लोगा हैं इसलिए मैं इसको उध्रत करना चाहता हूँ तीन पईत खेती दू पईत गाय यानि रोजाना खेत की तीन बार सेवा करना चाहिए और गाय की कम से कम दो बार सेवा होनी चाहिए खेत और गाय जो एक किसान परिवार का सहारा है उसकी जितनी इंसान सेवा करता है उससे दुगनी सेवा खेत और गाय इंसान और उनके परिवारों की करता है ये कहावत साइद इसलिए भी परसिद्ध हुई क्योंकि हमारा वैदिक समाज मुख्यतया पसुपालन पर निर्भर था समाज को जो संपन समाज का जो संपन आदिमी होता था उस जमाने में उसे गोमत कहा जाता था उससे उपर जो अनंत गायों का स्वामी होता था उससे गवपती कहा जाता था यह हमारी पुरानी वैदिक परंपरा में यह सब्द है समाज की समर्धी इस बात से ना पी जाती थी कि कौन कितने गायों का मालिक है स्वामी है और अगर रिगवेद की मैं चर्चा करूँ तो ने कस्थानों पर यह जिक्र है कि समाज की समर्धी और खुसाली की नीव डेरी और खेती पर ही तिकी हुई है साथियों इन अतिहासिक बिंदूओं पर नज़र डालना इसलिए भी आवस्यक है कि तब से लेकर आज तक समाजी का आर्थिक व्यवस्था एवम रास्ट की आर्थिक गत्विदियों में इन दोनों सेक्टर्स का युगदान आज भी उतना ही प्रभावी है जितना प्राचीन काल में था और कोरोना महामारी के दवरान तो मैं समझता हूँ कि हमारे देश ने अनुभू किया और दुनिया ने अनुभू किया बाकी सेक्टर्स की रफ्तार धीमी पड़ गए थी लेकिन अगर भारत को किसी ने समाला यहां कि आर्थिक व्यवस्था को समाला तो यही सेक्टर था मैं समझता हूँ कि दुनिया के ने कैसे देश हैं जहां डेरी सिक्टर नो सिर्फ बहतर रूजगार के उसर उपलब्द करा रहा है बलकि मिल्क प्रस्टिंग इंडस्टी ने अन्य पारंपरिक इंडस्टी की तुल्ला में अपना बहुत ही महत्वपून युगदान दिया मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि 2014 में भारत की राजनितिक सब्दावली में ही क्योल बदलाव नहीं हुआ बलकि देश की कार्यसंस्कृती में एक बड़ा बदलाव आया और आदर्णी नरेंद्र मोदी जी ने जब बागडोर समभा लिए अलग अलग सेक्टर को नई गत्सीलता देने के लिए व्यापक माने पर नई उजनाएं बनाई गई उनके इंप्लिमेंटेशन के जिम्मेदारी सौपते वक्त डोमेन एक्सपर्ट्स की सहायता ली गई इस अभियान में डेरी सेक्टर का रोल भी बड़ा महत्वपून था और मुझे त्यंत प्रसनता है उनके मार्गदरसन में और रूपाला जी के नित्रतु में मिल्क प्रोडक्शन में लगबख 51 परसेंट की ब्रधी हमारे देश ने दर्ज की है ये 2021-22 कहां कड़ा हैलका जी ने उसको बताया और देश के हर नागरी को गर्व है कि आज भारतवर्स ना सिर्फ दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर है बलकि ग्लोबल मिल्क प्रोडक्शन में लगबख 24 प्रसत हिसाज भारत का हो गया है ये हम सब के लिए सब भारतवासियों के लिए गर्व की बात है साथियों अब मैं थोड़ा जम्मू कस्मीर का जिकर करूँगा है मारे हां की 70 फिस्दी आबादी क्रिसी और उसे संबंधित गत्विधियों को अपना जीवन यापन करती है मोटे तोर कर 13 लाग से ज़्यादा परिवार है और जिनका जीवन यापन अग्रिकल्चर और एक्टिविटीज पर निर्भर करता है अगर वर्कफोर्स की मैं बात करूँ तो 50% वर्कफोर्स हमारी एक्रिकल्चर और एलाइट सेक्टर में ही काम कर रही है अगर यह मैं कहूं कि हमारा लाइव स्टाक सेक्टर विशेश रूप से डेरी सेक्टर एग्रिकल्चर जीडीपी के मुखेंजन के रूप में काम कर रहा है तो ये कोई अतिसयोक्ती नहीं होगी पूरी की पूरी एग्रिकल्चरल एकॉनमी पर अगर हम नजर डालते हैं तो एक महत्वपुन तत्थ उभर कर सामने आता है कि ये सेक्टर इंडस्ट्रियल एवं सर्विस सेक्टर को भी गती प्रदान करने में अत्यंत महत्वपुन भूमिका का निरुभन करता है जहां ग्रामीर समदारों का उत्थान करने के अलवा हमारी करसी व्यवस्था एक ऐसे एको सिस्टम को मजबूत करने का काम कर रही है जो समगर विकास की हमारी प्रात्मिक्ताओं में अहम रोल अदा कर रहा है मुझे आज एक बात का अफसोस होता है कि ग्रामीर व्यवस्था को बदलने और उद्यमिता को बढ़ावा देने के अपार छमता के बावजूद 2019 के पहले जम्मू कस्मीर में लाइव इस टॉक सेक्टर उस हद तक प्रमोट नहीं किया गया मैं कहूं पूपेक्षित था लेकिन 2019 के पश्चाद इस सेक्टर को रिवाइव करने में यम्मू कस्मीर प्रसासन ने महत्वपुन भूमिका भी नहीं भाई और हमारे किसान भाई भहनों ने भी मेहनत करके इस सेक्टर को रिवाइव करने में बड़ी मदद किया लाइव स्टॉक सेक्टर के बजट को तीन गुना हमने कर दिया एक बड़ा कदम थे और इस सेक्टर को सिखर तक ले जाने के लिए हर कोशिस यम्मू कस्मीर प्रसासन कर रहा है लाइव स्टॉक सेक्टर के डवलप्मेंट के लिए एक एक एकरत डेरी विकास योजना एक एकरत फीड और चारा विकास योजना एक एकरत भेण विकास जैसे लाभार्थी उन्हों के योजनाओं की सुरुबात जमू कस्मीर प्रसासन ने की है 2020 में तीन दस्कों के अंतराल के पश्चाथ आस्ट्रेलिया से 429 उच्च वन्स वाली मेरीनो भेण का हमने इंपोर्ट किया है इस कदम का उदेश जमू कस्मीर में मटन उत्पादन को बढ़ाना है उनकी गुडवत्ता में सुधार करना है और इन ब्रिडिंग जैसे मुद्दों को भी एड्रेस करना है आज भी लगबग हर साल आपको जानकर आश्चर होगा कि 1125 करोड रुपए की 10 से 15 लाग भेण बकरियों का इंपोर्ट जमू कस्मीर कर रहा है 2022 में निवी लैन के साथ हमने केमयू किया है और निवी लैन की सादिधारी में transfer of technology, research and development के साथ किसान भाईयों की आई में भी सुधार किया जा सके नीतिगत सुधारों की वज़े से जम्मू कस्मीर की किसान भाई पिछले तीन वर्सों में देश के सीर्स पांच राजियों में सामील हो गए कुछ लक्ष लेकर के हम काम कर रहे हैं और इस लक्ष की प्राप्ती के लिए पिछले वर्स देश के सिर्सस्त क्रिसी वई ज्यानिकों के ध्यक्षिता में एक अपेक्स कमेटी का गठन किया गया था जिसमें देश के जाने मने ख्रसी वई ज्यानि, हमारे दोनों ख्रसी विश्यव द्यालों के कुलपती, हमारे एकरिकल्चर और इलाइड डिपार्टमेंट के सभी अधिकारी, प्रोग्रेसी फ़ार्मर्स और किसान बोर्ड के हमारे सदस इसमें सामीर हुए और काफी महनत क करके उन्होंने एक holistic agricultural development plan जम्मू कस्मीर के लिए तैयार किया है जब presentation अमनों के सामने हुआ तो जो समिती के अध्यक्ष थे कभी वो बिहार योजनायोग के उपाध्यक्ष हुआ करते थे आप में से कुछ मित्रों को मालूम होगा कि एक समय था जब बिहार की agricultural ब्रोथ लगबग ग्यारव बारव परिस्ट तीन साल तक रही उस समय जो उन्होंने इंटर्वेंशन प्रपोज किये थे बिहार में वहां के मुख्मंत्री जी ने का कि साब हम पैसा नहीं दे पाएंगे कि और एक इंटर्वेंशन के लिए उन्होंने धन दिया था इस योजाना में 29 प्रजेक्ट या 29 इंटर्वेंशन उस कमिटी ने प्रपोज किया है जो हमारा बजट है उसके अलावा पांच हजार तेरह करो रूपए जो बड़े राजी है धर्मपाल जी को पांच हजार तेरह करो रूपए बहुत छोटा लग रहा हुआ कंकि वो तरप्रदेश से आते हैं लेकिन जो छोटे राजी या जो संग राज च्छत्र यूटी के लोग हैं उनको ये बात समझ में आ कवती करनी पड़ेगी तो करेंगे लेकिन पांच हजार तेरह करो रूपया तो जरूर देंगे और मैं आभारी हूँ आधरणी पुर्धारमंत्री जी का और रुपाला जी का विशेश रूप से आभारी है क्योंकि बिना CSS के सहयोग के तो मैं समझता हूं कि जम्मू कस्मी से आभार विख करता हूं कि जो मांगा था उससे ज्यादा रुपाला जी नहीं में दिया अब इस योजना की जब सुक्रती परदान की गई तो उसके बाद अग्रिकल्चर और एलाइड डिपार्टमेंट के अपने सभी अधिकारियों के प्रसिक्षन का कारकम हम लोग में चला है और वो कारकम तीन महीने चला मैं आपको एक छोटी घटना बताता है राजभौन में एक हमारे अंडर सेक्रेटरी एक आफिसर है उसकी पतनी अग्रिकल्चर डिपार्टम ने काम करती है मुझसे तो बिचारा बात नहीं करता है अपने सातियों से उसे ने कहा कि ये अग्रिकल्चर वाले पता नहीं क्या कर दी है कि जब मैं घर पहुंचता हूं तो मेरी बीबी 29 प्रोजेक्टी चर्चा करती है बराबर भासं देती है मैंने मैं इसलिए इसका जिकर किया कि हमारे अग्रिकल्चर और एलायट सेक्टर के जितने भी हमारे अधिकारी है डिस्टिक लेविल के आज वो किसी विसे पर कुछ भी बता सकते हैं ये कोशिस हमने की है उसके बाद अब किसान संपर कभियान हर पंचायत में तीन दिन का प्रजिक्षन कारक्रम विसे इस कारकम हम चला रहे हैं और जिस तरह से किसानों की भागीदारी हो रही है मुझे पूरी तरह से उमीद है कि आने वाले दिनों में इसका प्रतिफल हमें दिखाई पड़ेगा हम रिकल देटा भी तैयार कर रहे हैं तेरह लाक में से दो लाक 62,000 परिवार ऐसे हैं जो मार्जिनल फार्मर हैं हमारी सबसे पराथमिक्ता है कि इन मार्जिनल फार्मर्स को रिन फेड एरिया है तो इन सब बातों को ध्यान में रखकर के कोशिस की जा रही है और मित्रों मैं आज कहना चाहता हूं मैंने आधरणी पुर्धानमंत्री जी क यह पूरी प्रोजेक्ट पूरे दस्तावेज मैंने उन्हें दिखाया थे और मैं मानता हूं कि एक बहुत ट्रांस्परेंट और ब्योहारिक पालिसी जमू कस्मीर ने बनाई है मैं नाम नहीं लूँगा कुछ राज यह भी हमारी पालिसी का नकल भी कर रहे हैं जमू कस्मीर का प्रसासन पूरी तरह से प्रतिबद है कि अगले पाँच साल में इन पूर्जेक्ट को हम जमीन पर किसानों के सहयोग से सही माइने में उतारना चाहते हैं और प्रोडेक्टिविटी के साथ साथ एक्सपोर्ट बढ़े अग्रिकल्चर और एलाइट सेक्टर सस्टेनिबल भी हो और उसे कैसे कामर्सियल स्वरूप परदान किया जाए इसके लिए हम काम कर रहे हैं तीन लाग कमजोर और छोटे सिमान किसान परिवारों को आर्फिक सुरक्षा परदान करने उनके जीवन अस्तर में आमूल चूर परिवर्तन लाने का प्रियास कर रहे हैं इन प्रोडेक्ट्स के माद्यम से लगबग तीन लाग लोगों को हमरोजगार देंगे उननाईस हजार से जादा नए अगरी इंटरप्रिनियोर बनाएंगे धाई लाग से अधिक किसान भाई और इवाओं को इसकिल डेवलप्मेंट के बल ट्रेनिंग नहीं कराएंगे बलको उन्हें सर्टिफिकेट भी देंगे ताकि हमारा पूरा एकोसिस्टम मजबूत हो सके और बड़ा कंजरवेटी वनवान के साथ में कह रहा हूँ कि निश्चित रूप से हमारी जो गुग्रोथ होगी पांच साल बाद वो 11 से 12 प्रिस्ट जरूर होगी उससे नीचे नहीं होगी ज्यादा होगी और जीडीपी में लगबग 65,700 करुन रुपे की वर्दी हम कर पाएंगे अब मैं होलिस्टिक एग्रिकल्चर डेवलप्मेंट प्रोग्राम में डेरी का विसेज ध्यान हमने रख रहा है जैसा अभी बताएगे आपको कि आज हमारा प्रोड़क्शन जो है लगबग 26 लाख मिट्रिक टन के आसपास है जब मैं आए था तो मिल्क डेवसी तेरिया थी अब हमारे पास दूद की कमी नहीं है और मैं आस्वस्थों की इस प्रोड़क्श के बाद हमारे पास काफी सर्प्लस मिल्क होगा इस परियोजना को पूरा जब हम पाइंच साल में करेंगे तो 7.56 परसेंट की ग्रोथ हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं डेरी सिक्टर में और लगबग 8.5 लाख लीटर सर्प्लस मिल्क जम्मू कश्मीर पैदा करेगा हम चुनोतियों को भी जानते हैं और फाडर की कमी हमारे पास है उसका भी इस परियोजना में हमने ध्यान रखा है फार्मिंग एक्सपेंसेस डिमांड्स करती हैं हमारी इमेडियेट एटेंशन और फाडर में भी हम असी प्रसत आत्मंदिर पर हो जाएंगी इस चैलेंज को हमने स्विकार किया है जो रणीध हमने बनाई है वो वईग्यानिक है आपाइदी लगबग दो दस्मलों तीन परसत के वर्दी हर साल हमारे हां हो रही है और इस वर्दी के आधार पर भी नौसो बीस ग्राम दूद हर व्यक्ति को मिले इस योजना का मुख्य लक्ष है तीन मिजर इंटर्वेंसंस हैं देरी के सेक्टर में प्रोड़क्टिविटी इन्हांस्मेंट चिलिंग प्रॉस्टिंग के प्रेस्टी इन्हांस्मेंट एंड वैलू एडिशन विद इंप्रूव्ड मार्केट असेसिबिलिटी आज प्रोड़क्टिंग की छमता हमारी एक लाग से बढ़कर अब दो लाग के आसपास हो गई है पांच लाख लीटर हम अगले तीन साल में कर लेंगे इसके अलावा भी कॉपरेट्व सेक्टर ने एक नई करांती यम्मू कस्वीर में पैदा की है मैं उमीद करता हूँ कि उसके कारण भी निश्चित रूप से हम बेहतर इस्थिती में होंगे हमारी प्रतिपधता है देरी सेक्टर को आगे ले जाने की रूपाला जी का मैं विशेस आभारी हूँ कि जब सचल चिकित साले पस्वों के लिए देश में सुरू हुआ तब भी उन्होंने जब्मू कस्मीर को ही चुना और यहीं से आ करके सचल चिकित साले आज अच्छी तरह से काम कर रहे हैं नेस्टनल डिजिटल लाइब लाइव स्टॉक मिसन के पाइलट लांच में भी जब्मू कस्मीर को उन्होंने सामिल किया मानी प्रधान मंत्री जी के दूरदरसी नेतर तुमें डिजिटल प्लेटफार्म के माध्यम से लाइव स्टॉक सेक्टर को रिवाइब करने में निश्चित रूप से हमें सहायता मिलेगी अन्त में वर्ल्ड मिल्क देखे अउसरपत मैं डेरी उद्योग में उलेखनी युगदान देने वाले सभी डेरी फार्मस, इंटरपेन्योस को बहुत बधाई देना चाहता हूँ उनकी अथक मेहनत को नमन करता हूँ और रुह्मानि मंतरी जी, दोनों राज्य मंतरी गण, राज्यों के हैवे सभी आदर्नी मंतरी गण, बारस सरकार के सभी अरिकारियों क का मैं हरदे से स्वागत करता हूँ, उनका भिंदन करता हूँ और ये मेरे लिए या हमारे पूरे प्रसासन के लिए ये सवभाग्य का अउसर है कि आप सब यहां उपस्तित हुए आधानी मंतरी से मैंने चर्चा की है कल जम्मुकस्मीर प्रसासन आप सब लोगों के लिए कुछ आयोजन करेगा आप सब थोड़ा समय निकाल करके उसमें जिरूरा में अंत में मैं अपने किसान भाईयों के प्रतिविसेश रूप से आभारिवत करते हुए आप सब को नमस्कार करते हुए बात खतम करता हूँ और यह कहना चाहता हूँ कि जम्मुकस्मीर अब बहुत आगे निकल गया है वो जगहें जिने दूसरे कारणों से देश जानता था है वो सोपियां हो पुर्वामा हो वहां तिरंगा यात्रा में दस सजाब नोजवान भारत का तिरंगा लेकर भारत माता की जैके नारे लगा रहे हैं यह बदलाव जम्मुकस्मीर ने पिछले तीन सालों में देखा है मैं समझता हूँ कि यह लक्ष मानी पुर्धामंत्री जी ने तय किया है जम्मुकस्मीर के लिए हम सब उसके लिए संकल्पित हैं और निश्चित रूप से किवल जम्मुकस्मीर भारत के साथ एक इकरत नहीं होगा बलकि विक्सित भारत में भी जम्मुकस्मीर का अपना मह तो पुर्ण युगदान होगा उस द्रिश्टी से हम सब काम कर रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन